Hello everyone, I am leelam chandrakar from zoology department. आज का हमारा टॉपिक है difference between prokaryotic and eukaryotic cell. इस लेक्चर में हम देखेंगे कि prokaryotic cell और eukaryotic cell के बीच में क्या डिफरेंस है या फिर दोनों में क्या अंतर है, ठीक है। तो ये है इसका कैरेक्टरिस्टिक्स, ये है prokaryotic cell और ये है eukaryotic cell, ठीक है। तो इसमें फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स है साइज ऑफ सेल, ठीक है, कोशिका का आकार। तो prokaryotic cell में सेल का साइज क्या होता है, तो इसका डायमीटर जो है वो 0.2 से 2 माइक्रोमीटर तक होती है। जबकि अगर eukaryotic cell में देखें तो इसका डायमीटर ten, ten to hundred micrometer तक होते हैं, ठीक है। उसके बाद सेकंड है सेल वॉल या फिर इसी को कोशिका भित्ति भी कहते हैं, ठीक है। तो prokaryotic cell में सेल वॉल प्रेजेंट होता है जो कि प्रोटीन, अमीनो एसिड और कार्बोहाइड्रेट की बनी होती है, ठीक है। हमने स्ट्रक्चर में, बैक्टीरिया सेल की स्ट्रक्चर में देखा था कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन के चारों तरफ एक मोटी वॉल होती है जिसको सेल वॉल कहते हैं, जो कि बैक्टीरिया सेल को प्रोटेक्ट करती है, ठीक है। और eukaryotic cell की अगर बात करें तो अगर, तो इसमें एनिमल सेल में एब्सेंट होगा सेल वॉल, जबकि प्लांट सेल में ये प्रेजेंट होता है, ठीक है। और प्लांट सेल का जो सेल वॉल है वो सेल्यूलोज की बनी होती है। उसके बाद थर्ड पॉइंट है प्लाज्मा मेम्ब्रेन या फिर इसी को, अ, प्लाज्मा झिल्ली या फिर सेल मेम्ब्रेन भी कहा जाता है, ठीक है। तो इसमें प्लाज्मा मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती हैं और सिंपल टाइप की होती हैं, ठीक है। और eukaryotic cell में भी, अ, प्लाज्मा मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती हैं, बट ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स होती हैं, ठीक है। तो अगर प्लाज्मा मेम्ब्रेन की बात करें तो सभी टाइप के सेल में प्लाज्मा मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है, चाहे वो, अ, बैक्टीरिया सेल हो, प्लांट सेल हो, एनिमल सेल हो या फिर, अ, एल्गी या फिर फंजाई हो, ठीक है। सभी टाइप के सेल में प्लाज्मा मेम्ब्रेन प्रेजेंट होगा। उसके बाद फोर्थ है न्यूक्लियस, ठीक है, या फिर इसी को केंद्रक भी बोलती हैं। तो prokaryotic cell में न्यूक्लियस जो है वो एब्सेंट होता है, ठीक है, क्योंकि इसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होती है। और जिस रीजन में जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट होती है, मतलब कि इसका जेनेटिक मटेरियल क्रोमोसोम जिस रीजन में साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट होती हैं, उस रीजन को न्यूक्लियाइड कहते हैं, ठीक है। और अगर eukaryotic cell में देखो तो इसमें न्यूक्लियस प्रेजेंट होती हैं जो कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से बाउंड होती हैं, ठीक है। उसके बाद फिफ्थ है क्रोमोसोम या फिर डीएनए, ठीक है। क्रोमोसोम को गुणसूत्र कहते हैं। तो prokaryotic cell में सिंगल सर्कुलर क्रोमोसोम होता है, ठीक है, और इसमें हिस्टोन और नॉन हिस्टोन प्रोटीन एब्सेंट होगा, ठीक है। अगर जबकि जो eukaryotic cell है उसमें एक से अधिक क्रोमोसोम प्रेजेंट होता है जो हिस्टोन और नॉन हिस्टोन प्रोटीन के साथ संगठित होकर क्रोमोसोम के फॉर्म में पाए जाते हैं।
उसके बाद सिक्स है राइबोसोम। तो प्रो, अगर prokaryotic cell में देखें तो prokaryotic cell में किसी प्रकार की कोई सेल ऑर्गेनेलिस नहीं पाई जाती हैं, ठीक है, लेकिन इसमें सिर्फ एक ऑर्गेनेलिस पाई जाती हैं, वो है राइबोसोम, क्योंकि ये मेम्ब्रेन से बाउंड नहीं होता, इसमें किसी प्रकार की कोई मेम्ब्रेन नहीं होती है, ठीक है। तो जो prokaryotic cell है उसमें राइबोसोम सेवेंटी एस होता है, जबकि जो eukaryotic cell है उसमें एट्टी एस टाइप के राइबोसोम पाए जाते हैं। उसके बाद है सेल ऑर्गेनेलिस या फिर कोशिकांग। तो prokaryotic cell के साइटोप्लाज्म में सेल ऑर्गेनेलिस अब्सेंट होता है, क्योंकि prokaryotic cell ऐसा सेल है जिसमें कोई भी मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनेलिस नहीं पाई जाती, और जितने भी ऑर्गेनेलिस है जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, क्लोरोप्लास्ट हो गया, Golgi body, lysosome, endoplasmic reticulum, ये सब मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनेलिस होता है, मतलब कि इसमें मेम्ब्रेन प्रेजेंट होता है। तो prokaryotic cell में सेल जो है वो मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनेलिस नहीं है, इस कारण इसमें किसी भी प्रकार की कोई सेल ऑर्गेनेलिस नहीं पाई जाएगी। तो इसमें mitochondria, chloroplast, Golgi body, lysosome, endoplasmic reticulum जैसे सेल ऑर्गेनेलिस जो है वो अब्सेंट होगा, ठीक है। और अगर eukaryotic cell में देखें तो इसमें सभी टाइप के सेल ऑर्गेनेलिस जैसे कि mitochondria, Golgi body, lysosome, endoplasmic reticulum, ये सब प्रेजेंट होगा, ठीक है। ये साइटोप्लाज्म में बिखरे हुए पाए जाते हैं। उसके बाद है इसका जेनेटिक मटेरियल, आनुवांशिक पदार्थ। तो prokaryotic cell में या तो डीएनए होगा या फिर आरएनए होगा, ठीक है, दोनों में से कोई भी एक जेनेटिक मटेरियल इसमें प्रेजेंट होता है, जबकि eukaryotic cell में सिर्फ डीएनए पाया जाता है। उसके बाद है रिप्रोडक्शन। तो इसमें सिर्फ अगर prokaryotic cell में देखें तो इसमें सिर्फ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, ठीक है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इसमें नहीं पाई जाती है। ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू अपनी संख्या को बढ़ाते हैं या फिर रेप्लिकेट करते हैं, और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बहुत सारे प्रोसेस होते हैं, ठीक है। तो prokaryotic cell में सिर्फ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है और eukaryotic cell में सेक्सुअल और एसेक्सुअल दोनों प्रकार का रिप्रोडक्शन पाया जाता है। उसके बाद है सेल डिवीजन या फिर कोशिका विभाजन, ठीक है। तो इसमें सेल डिवीजन बाइनरी फिजन द्वारा होता है या फिर एमाइटोसिस डिवीजन इसमें पाया जाता है, जबकि eukaryotic cell में सेल डिवीज़न माइटोसिस या फिर मियोसिस दोनों से होता है, ठीक है। उसके बाद है इसका एग्जाम्पल। तो prokaryotic cell का एग्जाम्पल है bacteria cell, blue green algae और माइकोप्लाज्मा या फिर इसी को पीपीएलओ भी कहा जाता है। और eukaryotic cell का एग्जाम्पल है एल्गी, फंजाई, प्लांट और एनिमल सेल, ठीक है। तो ये हुआ इसका डिफरेंस दोनों के बीच, prokaryotic cell और eukaryotic cell के बीच।